Hi investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे SONA BLW PRECISION के बारे में। मेनली यहाँ पे हम लोग अपडेट लेंगे, तो यहाँ पे मेन फोकस हमारा चार्ट्स पर रहने वाला है। अभी बेसिकली हम लोग यहाँ पे पोजीशन एडिंग किए थे, तो उसके बारे में और डिस्कशन करेंगे कि और कहाँ पे हम लोग पोजीशन ऐड कर सकते हैं और नेक्स्ट स्टॉप लॉस जो स्विंग ट्रेडर्स है वो कहाँ पे लगा सकते हैं। मार्केट कैपिटलाइजेशन वाइज देखेंगे तो सत्ताईस हज़ार करोड़ की है, एक बड़ी कंपनी है, लेकिन अभी भी फॉरवर्ड इसका अगर देखा जाए तो आने वाले समय में एक अच्छी ग्रोथ और एक अच्छा मार्केट कैप में एक्सपेंशन हम लोग देख सकते हैं। एक अगर बेसिक इसका अगर टर्म लेना चाहो कि कितनी तेजी से कंपनी बढ़ रही है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि फोर्टी परसेंट से इनकी तीन साल की लगातार की सेल्स ग्रोथ है। तो मतलब सेल्स यहाँ पे कंपनी की लगातार बढ़ती जा रही है और सेल्स अगर बढ़ती जा रही है और मार्जिन अगर बहुत ज़्यादा इधर उधर नहीं हो रही है, मार्जिन मतलब अगर एक तरह से कह सकते हो कि स्टेबल है, हेल्दी है, चेंज नहीं हो रही है, तो यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा कि कंपनी की नेट प्रॉफिट बढ़ रही है। नेट प्रॉफिट मतलब कंपनी की अर्निंग्स बढ़ रही है। तो अगर ये चीज़ होती है, अगर ये चीज़ है हमारे पास, तो एक तरह से कह सकते हो कि कंपनी का दाम भले ही गिर जाए, लेकिन वहाँ पे कुछ समय के बाद कंपनी ऑल टाइम हाई के आसपास आप लोग को दोबारा जाते मिल सकती है, अगर और कुछ इशूज़, मैनेजमेंट इशूज़ वगैरह ना हो। तो यहाँ पे देखो कभी-कभी होता क्या है ना कि मैनेजमेंट इश्यूज जब इंटरनल इश्यूज हो जाते हैं वो कभी-कभी पता नहीं चलता है और उसका सीधा-सीधा रिफ्लेक्शन आप लोग को स्टॉक प्राइस में लगता है। ऑल्दो अगर यहाँ पे देखा जाए तो किसी भी तरह का इंटरनल इश्यूज नहीं है, क्योंकि इंटरनल इश्यूज होता है तो भले ही कंपनी अच्छा परफॉर्म करे लेकिन कभी-कभी गिरने लगती है, तो वो सारी चीज़ें थोड़ी, थोड़ी सी परेशान करने वाली होती हैं। तो फिलहाल अभी यहाँ पे देखा जाए तो कंपनी का स्टॉक थोड़ा सा देखा है तो फिर से बढ़ चुका है यहाँ पे। अभी कुछ दिन पहले ही हम लोग देखे थे, एक महीने पहले तो सिक्सटी सिक्स के आसपास था, लेकिन अभी फिलहाल देखा जाए तो कंपनी का स्टॉक की पी थोड़ी सी फिर से बढ़ रही है यहाँ पे। तो इंडस्ट्री की पी देखी जाए तो मतलब इस बेसिस पे कंपनी का अर्निंग थोड़ी सी तेजी से बढ़नी चाहिए, नहीं तो फिर से इसके अंदर एक डिप देखने के लिए मिल सकता है। ऑल्दो अभी फिलहाल हम लोग यहाँ पे डिप्स का यूज करके यहाँ पे बाइंग का एक तरह से कह सकते हो अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड वगैरह देखा जाए तो कंपनी काफ़ी अच्छी यहाँ पे परफॉर्मेंस आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी। कंपनी की डेट और रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के डेट्स कंपेयर टू रिजर्व्स काफ़ी कम है। और एक तरह से और देखा जाए तो कंपनी ऑटो एंसिलरी मतलब ऑटो एंसिलरी है और खास करके अगर देखोगे तो ईवी सेगमेंट के अंदर भी अच्छा खासा प्रेजेंस रखती है। तो एक तरह से कह सकते हो कि इंडिया के अंदर ईवी सेक्टर के लिए काफ़ी अच्छा प्ले हो सकता है। अब देखो ये सारी चीज़ें आप लोग को इतना तो आप लोग को समझ में आ गई होगी, लेकिन एक चीज़ और समझना कि कंपनी के गिरने का कारण सिर्फ स्टॉक की पी नहीं थी। जब रिसेशन चलता है तो कंपनी के अगर देखो किसी भी ऑटो सेक्टर की कंपनी को देखो तो बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे होते हैं। बहुत कम ही आप लोग को कंपनी मिलेगी जो थोड़ी सी फ्लैट होगी, नहीं तो आप लोग को थोड़ा सा डाउन साइड में ही मिलेंगी। अब चाहे, चाहे भले ही वो टाटा मोटर्स हो या कोई और, अ, ऑटो एंसिलरी कंपनी हो जैसे जी एन ए एक्सल्स वगैरह, तो यहाँ पे थोड़ा सा डाउन साइड ही आप लोग को देखने को मिलेगा। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे काफी हद तक कम होते मिलेगी, लेकिन उसके कंपैरिजन में एफ आईज और डी आईज की होल्डिंग देखोगे तो वो आप लोग को यहाँ पे बढ़ते हुए मिलेगी। ऑल्दो पब्लिक की होल्डिंग में यहाँ पे बढ़ी है, लेकिन कंसिडर किया जाए तो सारी चीज़ अगर देखा जाए तो होल्डिंग यहाँ पे आप लोगों को ठीक ठाक मिल रही है। ऑल्दो प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर यहाँ से और ज़्यादा गिरती है तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अपना मतलब एक तरह से कह सकते हो कि कंट्रोल गिव अप कर देंगे और फिर एफ आईज और मतलब एक तरह से कह सकते हो कि इंस्टीट्यूशंस के हाथ में बहुत ज़्यादा डिसीजन मेकिंग होगी, तो वो कंपनी के अंदर कॉन्फ्लिक्ट पैदा कर सकता है। और कॉन्फ्लिक्ट होता है तो वैसे जैसे अभी शुरुआत में बताया वीडियो के, तो थोड़ा भले ही कंपनी अच्छी परफॉर्म कर रही हो, लेकिन फिर आप लोगों को होता क्या है वहाँ पे कि बहुत ज़्यादा आप लोगों को स्टॉक प्राइस नहीं बढ़ती है, हो सकता है डाउन साइड ही चले जाए।
तो यहाँ पे देखें बेस पे हम लोगों ने यहाँ पे बाइंग करने का एक डिसीजन बनाया था और उस समय वो याद है कोई कमेंट सेक्शन में पता नहीं कौन था, आ, कुछ कमेंट वमेंट किसी का आया था कि 400 के, आ, 490 के आसपास कंपनी नहीं जा पाएगी। तो मतलब एक चीज़ आप लोग को ये समझनी चाहिए कि अगर कंपनी गिर रही तो इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी मतलब बेकार है या कुछ और है। कभी-कभी कुछ फैक्टर्स भी होते हैं जिसके कारण कंपनी गिरती है। ऐसा बात नहीं, ऐसी नहीं है कि कोई कंपनी आज तक गिरी ही नहीं है। अगर एशियन पेंट्स की अगर रैली आप अगर आप लोग देखोगे तो उसके अंदर भी कई जगह आप लोगों को मिलेगा कि जब कंपनी यहाँ पे मतलब 30, 40 और 60% गिरी हो, लेकिन वो चीज़ चार्ट में छुप जाती है क्योंकि कंपनी हज़ार बारह सौ परसेंट से ज़्यादा रैली कर चुकी है, तो वो सारी चीज़ें आप लोग मिस कर जाते हो। तो चार्ट्स में अगर जाके देखोगे तो वो सारी चीज़ें आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगी। और हम ये नहीं कह रहे हैं कि एशियन पेंट्स ही बन जाएगा बिल्कुल उसी तरह रिटर्न दे देगा, लेकिन एक पॉसिबल और एक अच्छा रिटर्न हम लोग को यहाँ से देखने के लिए मिल सकता है। अभी फिलहाल आप लोग को जैसा हम लोगों ने पिछले बार बोला था, यहाँ पे जितने भी स्विंग ट्रेडर्स हैं जो यहाँ पे बाय करके रखे हैं वो इन वाले लेवल्स पे अपना प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए कंसिडर कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो तो एक रेजिस्टेंस जोन है और कोई भी स्विंग ट्रेडर हो, स्विंग ट्रेडर पर हम ये नहीं कहेंगे कि स्विंग ट्रेडर बैठा रहे यहाँ पे रेजिस्टेंस के पास भी, क्योंकि यहाँ पे होगा क्या, अगर रेजिस्टेंस लेती कंपनी तो आप लोग का प्रॉफिट मार्केट से निकलने लगेगा या कह सकते हो कि मार्केट के पास दोबारा जाने लगेगा। तो आप लोग का एम ये होना चाहिए कि एक अच्छे खासे रेजिस्टेंस पे आप लोग एग्जिट करके निकल जाओ। अगर दोबारा अपॉर्चुनिटी मिलती है तो वहाँ पे आप लोग एंटर करो, नहीं तो नेक्स्ट स्टॉक देखने लगो। क्योंकि अगर स्विंग ट्रेड अगर आप लोग ले रहे हो या छोटी B T S T trade ले रहे हो तो यहाँ पे आप लोग का बेसिक मोटिव ये होना चाहिए कि आप स्टॉक के अपसाइड या डाउन साइड में पार्टिसिपेट करो। अगर अपसाइड में कर रहे हो तो अपसाइड में ही निकल जाओ और डाउन साइड में है तो डाउन साइड में निकल जाओ। मतलब कहने का मतलब ये कि आप लोग वेट मत करो कि स्टॉक रेजिस्टेंस दे फिर हम निकलेंगे। टारगेट के पास पास पहुंच गया है, 80% टारगेट अगर इनफैक्ट मिल गया है तो वहां से आप लोग एग्जिट करने का कंसिडर करना स्टार्ट कर सकते हो या प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर सकते हो। तो अभी उस बेसिस पे देखा जाए तो यहाँ पे आप लोग एग्जिट करना स्टार्ट कर सकते हो। नेक्स्ट बाइंग कब करोगे? नेक्स्ट बाइंग आप लोग करोगे जब इस वाले प्रॉपर रेजिस्टेंस जोन के ऊपर निकलना स्टार्ट कर देगा। तब तक 200 EMA भी हमारा ब्रेक हो जाएगा और एक अच्छा रेजिस्टेंस पार भी कर चुका होगा। अगर नहीं करता, यहाँ से रिजेक्शन लेता है, तब बाय करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है यहाँ पे। तो आप लोग जितने भी लोग खरीद के रखे हो उन सारे लोग को ये एक तरह से कह सकता अपने इस ये चीज़ आप लोग पोजीशन कल अपनी एडिट कर लेना यहाँ से एग्जिट करके, और उसके बाद आप लोग नेक्स्ट बाइंग करनी तब होगी जब 483 के ऊपर क्रॉस कर लेगा, क्योंकि अभी जस्ट एक उसके ऊपर एक रेजिस्टेंस जोन है और रेजिस्टेंस जोन थोड़ा सा स्ट्रांग होता है। तो यहाँ पे देखोगे पिछले 3 बार ऑलरेडी यहाँ से रेजिस्टेंस दे चुका है, तो वो चीज़ आप लोगों को थोड़ा सा परेशान कर सकती है। उसके बाद अगर ये चीज़ क्लियर हो जाती है तो नेक्स्ट टारगेट फिर आप लोग देख सकते हो 533 के लेवल्स का, फिर ऑल टाइम हाई का भी टारगेट आप लोगों को देखने के लिए इजीली मिल सकता है। अच्छा नहीं, ऑल टाइम हाई तो बहुत ऊपर है, हमें लगा 605 का ही है। तो अभी फिलहाल के लिए देखा जाए तो यही दो टारगेट लेंगे, बहुत बड़ा लंबा टारगेट नहीं ले रहे क्योंकि थोड़ा सा टाइम देखो यहाँ तक आने में लगेगा, उसके बाद हम लोग दोबारा से अपडेट लेंगे क्या करेंगे। क्योंकि अगर अभी यहाँ पे बैठ के बोल दे कि 795 का टारगेट ले लो तो थोड़ा सा प्रॉब्लम ये आएगी कि कंपनी के अंदर बीच में कुछ होगा तो वहाँ पे आ, कह सकते हो कि थोड़ा सा आप लोग परेशान हो गए या डाउट आएगा, तो उसके लिए आप लोग को दोबारा अपडेट करेंगे, एक बार ये वाले टारगेट्स पहुंचने देते हैं अभी के लिए फिलहाल। अभी और यहाँ से breakout जब मिलेगा तो स्टॉप लॉस के लिए क्या करना है, स्टॉप लॉस के लिए breakout के एक पहला स्विंग, breakout के एक पहला स्विंग क्या होता है, जैसे अगर फॉर एग्जांपल अगर यहाँ मानो, एक मिनट सॉरी, अगर मानते हैं कि यहाँ पे breakout हुआ है तो breakout का मतलब ये है, अगर ये वाली ग्रीन कैंडल ने breakout दिया, थोड़ा सा और जूम इन कर लेते हैं ताकि थोड़ा पिक्चर क्लियर हो आप लोग को। अगर मान लो ये कैंडल हमारी breakout दे रही है, ये वाली ग्रीन कैंडल, तो अगर देखा जाए तो इसकी इस breakout कैंडल की एक प्रीवियस स्विंग क्या है, ये है, क्योंकि यहाँ से देखो तो इन वाले लेवल्स पे एग्जैक्टली पहुंच गई। ये एक रेजिस्टेंस वाली लाइन जो बनाई है, ब्लैक वाली लाइन रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस के पास पहुंच के थोड़ा सा रिजेक्शन लिया, रिजेक्शन लेने के बाद ऊपर गया, तो ये लास्ट स्विंग है। तो इसका मतलब ये होता है कि अगर मान लो कि breakout मिल रहा है हम लोग को, कंपनी अभी यहाँ पे देखा जाए स्टॉक प्राइस को अगर देखें समझें, तो अगर मान लो कि यहाँ पे जा रही है, यहाँ से आते आते क्या ली रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस लेने के बाद मान लेते हैं कि इस वाले लेवल तक डिप की, उसके बाद दोबारा ऊपर गई, तो breakout से एक पहला स्विंग बन जाएगा ये, और यहाँ पे हम लोग स्टॉप लॉस लगा के ट्रेल करते जाएंगे ऊपर। तो अभी के लिए चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना। कुछ प्रॉब्लम हो, कुछ क्वेरी हो, हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है। और अपना कैपिटल तब तक के लिए सेफ रखना, हालांकि ऑल्दो बोल चुके हैं ये चीज़। मिलते हैं अगले वीडियो में।